लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें कि अप्रेशन बहुत अच्छा होना चैए अरे तुने अभी तक कपडे नहीं पहुचा है जल देजा तुम मेरे साथ चलो ठीक से लगाना भीया तुम लोगों ने कुछ खाया है अरे रामो इन लोगों के लिए कुछ लाओ जड़ा देखना मिठाईया है कि नहीं और तु जड़ा रहसुई में देखना अरे आप अभी तक यह है घबराव नहीं शुभा इंटरनाशनल फ्लाइट के बाद एरपोर्ट से निकलने में टाइम तो लगी जाता है बस अभी गया और अभी आया है कहा है हाँ हाँ हाँ, जीतर रहो वेलकम सन, ये लगिंग गट हाँ, चंदू रामसे, रामसे कैसा है, जाद, बमी कैसी है? बाद ची, हाँ, जाँ, जाँ हाँ, ये वक्त है तेरे आने का जब बार आता रही हो फ्लाइट डिलेड हो जाती तो अरे वा, मा, हिंदुस्तान के फेमस इंडस्ट्रिलिस्ट मिस्टर और मिस्स दिग विजय का इकलोता बेटा, करन, अगर प्लेन से सफर कर रहा हो तो अमेरिकावालों के हिम्मत है कि वो उसे डिले कर दे परस परस चेर कैसी है दूलन जी आराम से, आराम से, बॉन स्वीट का कोड़ है, बटजा बटजा अगर आपनी मैने देखा आपने आने में इतनी देर क्यों कर दी करो जैंकना बात हो क्या है, अगर आप देर करेंगी, आपके ढूलन में अब भाग जाएंगे छे ब अ आणो हरना कि अे बाही भी काई नहें को अड़ा रहे ऑना के अड़ला कि आगए रो यथिर शेक्डियों हॅत बादएय। हेलो राइबादर, हेलो यह है हमारे खास दोस्त, मुबारकों जारा है अरे जीती रहो बिटिया, जीती रहो नमस्ते भावी नी, बहुत-बहुत मुबारक फोटो, फोटो किदर है, कमार राइसाथ हाँ, चलो फोटो थेंक्यू यार राइबादर, मज़ा है, अब टे, मुबारकों बहुत शुक्रिया माथर, शुक्रिया लगता है आज सारी खुश्या समटकर एक ही लम्हे में तुम्हारे खर में आगे ले वो कैसे? अरे यार, कली तो तुम्हारा बेटा अमरीका से फस्सक्रास MBA की निगरी लेकर आया है आज बेटा की शादी हो रही है वो तो है, पोटल का कारोबार शानदार चल रहा है, इसके लावा और किसी को क्या मिल सकता है? बस अब देखते जाओ, आगे क्या होता है अब तो करन भी मेरे साथ है बाभी, आप और आये होंग का बार हैं क्यों, आपका Grand Hotel देखने के लिए आप अगर देखिए तो सही इस खाकसार ने वहां क्या-क्या गुल खिला रखे हैं आएंगे आएंगे, अब तो बेटी की शादी हो चुकी है और करन की शादी होने तक हमें और करना ही क्या है, खूमना, फिरना, मता करना अरे गुबर्धन, तुम्हारा गिलास तो खाली दिख रहा है भरवादो, इसका भी बंदबस्त करता हूं अभी दोस्त, आज के इस पार्टी में हर स्टेट की और हर साइस की लड़की आई है एक भी पसंद कर ले पिशादी के लिए नहीं यार, मुझे तो यहां पर एक भी ऐसी नजर नहीं आती जो दिल को और नजर को सहराब कर सके अच्छा, तो बता कि दुझे कैसी लड़की पसंद है यार चंदू, लड़की ऐसी होनी चाहिए थोड़ी सी नमकीन, थोड़ी सी कटी, थोड़ी सी मीथी रंग ऐसा कि चांदनी के उजाले में जैसे थोड़ा सशाम कंधिरा शामिल हो यह तू लड़की डिस्क्राइब कर रहा है या खाने का बिसक्ट अरे लड़की भी ऐसी होती है, नमकीन, मीथी है नहीं ऐसी नहीं होती, लेकिन अगर मिल गई न, तो एकी नजर में पहचान लूँगा खुबसरा चेक चल रहना है मातुर साब अरे भाई हम तो बहुत बढ़िया हैं बहुत में मानों का ख्याल करो गोहेड, गोहेड, लुक आफ्टर थेम, लुक आफ्टर थेम अपनी बताओ जानी रंगी हसीन रात हो, दिल्दार यार साथ हो रंगी हसीन रात हो, दिल्दार यार साथ हो तो क्या करो रंगी हसीन रात हो, दिल्दार यार साथ हो तुम ही कहो पचम के गादो, उट तो क्या करो रंगी हसीन रात हो, दिल्दार यार साथ हो रंगी हसीन रात हो, दिल्दार यार साथ हो हमको अगर मिले करी हानों को ठामते वजी हमको अगर मिले रही हानों को ठामते वजी और कुछ नहीं तो पंते कँ एठ नर गलेल ना लेगा फिर तुही तो हसरत भरे आखों से बिखा करो क्या क्या मजे की बात हो, दिल्दार यार साथ हो क्या क्या मजे की बात हो दिलदार यार साथ हो तुम ही कहो कशम से जो दुख तो क्या करो संगी हसीन नात हो दिलदार यार साथ हो रहे जाए गाल जाके वो बस यूँगी सर छुपाके वो हिखे अरे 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 जाए गाल जाके वो तब छूब कर मिलेगे हो लिफता के चूब लेगे हो फिर नहीं को आखे भरो या चल के तड़ा परो हर बस्ती भीगे रात हो दिलदार यार साथ हो तुम ही तहो पसंते जो तुम हो तो क्या करो रंगी हसीन रात हो दिलदार यार साथ हो तुम ही तहो पसंते जो तो क्या करो रंगी हसीन रात हो दिलदार यार साथ हो रंगी हसीन रात हो दिलदार यार साथ हो लेला, लेला, तुम्हारी माँ का फोन है, माँ का फोन, ऐसी लड़कियों की दी माँ होती है, और यह देखो, राहे साब का बेटा भी उसे ऐसे बता रहा है, जैसे कि शेहजादी के लिए पूर है, यहाँ हलो, लेला, मैं बोल रही हूँ, हाँ मा, बोलो, मुझे, मुझे एक जरूरी बात करनी है, बोलो मा, क्या बात है, हो, हो सकता है, तुम्हारे यहाँ पहुचने से पहले, मेरी सांस तोट जाए, इसलिए सबी कुछ, अभी बताना जरूरी समझते हूं, बोलो मा, इसी क्या मैं ते तिरी माँ नहीं हूँ नहीं माँ, नहीं, ऐसा मत बोलो माँ इस जोट के साथ जीत हो गई बेटी परमना मुश्किल हो गया है मुझे, मुझे माफ कर दो मुझे माँ, माँ अब, मेरी मा नहीं है तो को है मेरी माँ को नहीं मेरी माँ को को है मेरी माँ को हो खबराऊने ढाउन तुम जाने की तयारी करो मैं सारा इंतिजाम करता हूँ कि यह लखनाव करें दो टिकेट लेयो लखनाव कौन जा रहा है तुम और मैं पर वहां पर को नहीं है हमारा जादा सवाल मत करो ना प्लीज जाओ टिकेट लेयो अहां वतन है लैला का अपना दो गया काम से गड़ में प्लीज अहां ओके ओके कि ऑनाव काम से हिता है अहां ओड़ वैं आया laz और अए अहां आयार कि लिए है के पालीज और मैं हैं अहां लेत हैं आए को लेम काम से है कर दो कर दो मैं तुम्हारी दुख को समझ सकती है लैला शुक्री कुजार हूँ आ पूरे पचीस सजार लैला और क्यार लैला रुखो हाँ भीवा एक्षा क्यों फिजूल में तो उस बुड़िया खुसत के लिए मातम बना रही है उसने तुझे क्या दिया कोठा गुंगरू बाजार और पान चबाते हुए आयाश आदमियों के सिवा तुझे क्या मिला एक बात बताओ पहले तो तुम उसकी बहुत चमचागिरी किया करते थे आज की उसकी बुराई कर रहे हो हम तो चमड़ी कीचमचागिरी करते हैं चमड़ी डीली हुई और पकड़ी पतली गली और निकल जाओ यहांसे मैं तो कहीं नहीं जाने वाला, इसलिए कि जहां धंदा वहां यह बंदा कौन सा धंदा? वही, जो कभी मंदा नहीं हूता, और जो तेरी माँ किया करती थी, बदन बेचने का खबरतार जो इस धंदे का मेरे सामने अभी नाम भी लिया मैं खुशनसीब हूँ कि उ मेरी मा नहीं थी तो भी क्या फर्क पड़ता है कशाई के घर का पाला हुआ बकरा कभी स्कूल का टीचर नहीं बन सकता तुमेरी सुन, फटा फट धंदे पलग जा तलील कमीने भाग जाय से कोठे के दल्ले नहीं भागते है आशिब भागते है मेरी लिए कोठा नहीं वो कबर है जिसमें मेरे बच्छपन को दफना दिया गया कबर के पास दल्लों का क्या काम जाओ जंदा को उस्तलाश करो क्या नाम है तुम्हरा यहीं रहती है अच्छा मैंने पच्छी सजार प्रेम को अडवांस दिया और पच्छी सजार अपने साथ में लाया हूँ खुश कर दोगी तुम इनाम भे दूगी अरे यह क्या कर रही हूँ मजाख मत करू भाई मैंने एडवांस दिया एडवांस दर्वासा खोड़कर जली से भाग जाए ऐसे पड़ना तेरी खुपड़ी का रोशेंदान बना दूगी एए क्या कर रहे हूँ आगे एसे जाता हूँ जाता हूँ भाई जाता हूँ यह प्रेम ने मुझे कहा पसा गया प्रेम ने मुझे पसा गया जाता ही स्थिल्ड़े यह तो आयना सन्गो के दर्वे से भाई ना आये थू अब लेला तुम बहला तुम क्यों पीछे रहते बोलो तुम कितने की बोली लगाने आए हो अगर पैसो से तुमने बदन खरीदना चाहा तो इसमें जूट क्या है नहीं ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है कि जिस रास्ते पर माबाप चले उसी रास्ते पर आउलाद भी चले लेला मैं तुमसे प्यार करता हूँ यह वो मौला है जनाम जहां हर एक नहीं बात हजारों बार सुनी है और हर बार जूट निकली है इसलिए हर तवाइफ दले से ज़्यादा प्यार के शब्से नफरत करती है सुनो लेला मैं तुम्हें एक दिन ये विश्वास दिला करी रहूंगा कि मैं तुमसे सच मुछ प्यार करता हूँ किससे प्यार करते हो तुमसे मैं कौन हूँ लेला कौन कौन है लेला क्या है ये क्यों कोठे वाली है न? वो एक क्याबरी डांसर है वो एक नुमाईश के चीज है इन्हीं छीजों से द Newya मेरी पहτचान करती है न? नहीं चाहिए मुझे हिए पहचान नहीं चाहिए तुम्हारा प्यार आप मैं समती जैंगा लेला कि क्यों उस दिन तुम बार-बार फॉन पर पूछ रही थी मेरी मा कौन है क्यों न पूछू? एक लिए भी बहत बहुत जहरही है कि उसकी बेठी है, उसने किसकी कौक से जनम लिया है उसकी मा कौन है तो इसके बना एक औरत का वजूद क्या है उसकी आउकाद क्या है सरबर्चत हो ना हो पाओ के नीचे एक जमीन का तुकड़ा तो चाहिए नहीं चाहिए तुम्हारी हमदाती निकल जाए यहां से चले जाओ लेकिन करण तुमने आज उसमें से कौन सी कुभी देखी जो तुमें प्यार हो गया यार सब लोग उसे एक तवाइफ के रूप में जानते हैं बस यार तू मुझे बता एक तवाइफ किन चीजों के लिए तरपती है कीमते कपड़े जेबर दौलत बस इन ही सब के लिए न लेकिन आज मैंने उसे मा के लिए दड़कते हुए देखा और उस वक्त वो सिर्फ एक बेटी लग रही थी बस एक ऐसी बेटी जो इस दुनिया के मेले में अपनी मां से बचड़ गई हो यार चंदू मुझे बहुत खुशी होगी अगर मैं उसको उसकी मां से मिला सकूँ या कुछ तो करूना मैं उसके लिए इस मामले में इसलिए मैं अब तक इन अड़ों पे घुम रहा हूं कि शायद कहीं पर कुछ अब शेट क्या बात करता है तुमको बोलाना क्या बोलाना क्या यहां से तुम्हें कुछ नहीं मिलना अरे जब काम ही नहीं हुआ तो हमने तुमको पचीज सजार रुपया अडवांस दिये हैं वह आज मैं तुमसे लेके ही जाओंगा देखो यह दंबडी के बदले चंबडी मिल सकती है दंबडी वापस नहीं मिलती है क्यों नहीं मिल सकती है प्रेम सुनले लेला के बदले कोई और पसंद कर ले मुझे सिर्फ लेला चाहिए लेला और कोई नहीं चाहिए मुझे तो सिर्फ लेला चाहिए, सिर्फ लेला अरे, अरे क्या बात करता है लेला को पाने के लिए जिगर भी तो मजदु को आना चाहिए क्यों भाया तू तो लेला के यहां से तुम दबा कर भाग आया रुपए नहीं दिये, तो मैं देख लूँगा तुमको अरे, देख लेने की दम की तवायफ करते ना हम तवायफ नहीं दल ले हैं हम तो उल्टा सब को देख लेते हैं जाब हमसे ना उल जो जाब अरे जा रहा हूं लेकिन तुमसे पैसा वसूल करके रहूँगा तुम समझता क्या है अपने आपको एक सवाल के जवाब करता है सजार बोलो लेला को कब से जानते हैं मैं तो लेला को तब से जानता हूं जब से ये बाजार उसे जानता है उस वक्त वो सिर्फ तीन साल की थी और उससे पहले वो का थी जन्नम में और आगे कुछने मत आना वाला चाहे कितने में रुपेद हो तल्ले और पिले के साथ एक जैसा सलूप करना चाहिए अगर बाचन न माने तो लात मानी चाहिए बताते हैं बताते हैं सब बताते हैं हमको मान न माने जब या लेला तीन साल की थी तब हम इसे चुरा ले रहे और दुलारे बाई के हाथ 500 रुपे में बेज दिया था सर्फ 500 रुपे के लिए एक बेटी को उसकी माज से जुदा कर दिया अरे हम तो हजार मांग रहे थे या दुलारे बाई न सिर्फ 500 रुपे दिया पर लो या नियुकरत फो के लिए जिस में इसको चुरा लाया था उसका पता बता सकता हूं लिखिया अबे लिखिये नहीं चलिये चलए अँट परिख का वाई किया आपकाट दिवा राटा हए जाथ जो खुझा किया कोई है आजी जाए राजा जो झाल जो झाल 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 यह झाल झाल मा, मुझे मा कहा, तुन्हे, हाँ, फिर से कहो, मा, तुन्हे मुझे मा कहा, बहुत अच्छा लगा, लेकिन, अपने आउलाद के मुझे मा सुनने का सुख कुछ और होता है, मैं हूना अपकी अपनी बेटी, मेरी बेटी, मेरी कोई बेटी नहीं, इसलिए तो मन की शांती के लिए मैं ये अनाधा शरम चलाती हूं, तो क्या, तो क्या मेरा अनाध हूं? क्या नाम है तुम्हारा? पलेला माजी पलेला? जी हम, अठारा साल पहले ये आदमी इस यहां से उठाकर ले गया था अठारा साल पहले? जी बेटी, जरह राम से कहना, पुराना अल्बम लाए है जी अठारा साल पहले यहां से एक लड़की गूम तो भी थी कुछ ठीक से याद नहीं आ रहा है तो अठारा लाए यहां लेकनो इसका नाम सितारा था, लैला नहीं था लैला नाम तो इसका दुलारी भाई का दिया हुआ है हाँ, तुम्हें रजिया लाई थी यहां यह लॉकिट तुम्हारे गले में था, जो मैंने निकाल कर रज दिया था लो हाँ, हाँ, अच्छी तरह से याद है यह लॉकिट मुझे अच्छी तरह से याद है, इसे खास तुम्हारे लिए बनायाता उन्होंने उन्होंने? हाँ, उन्होंने, उन्तीनोंने तीनोंने? उन्हें भूल पाना बहुत मुश्किल है माशालला, वो क्या लड़किया थी? आसमान पर उड़ते पंची की तरह आजाद, तितलियों की तरह खुपसूरत, जंगली गिरनों की तरह शोह और चंचल परखाखा साइकल पर सवार होकर अपने आशिक से मिलने जाना लगता है साइकल का तुम्हारे बसाने में एक खास मकाम है जब देखो तब मकाम मकाम करती रहती, अगर मेरे रोमैंस में तरह मकाम बीच में आ गया तो तो तेरी ऐसी की तैसी कर दोगी इस नाचीज को एक अदद आशिक ले दिया और एक हम है किस लग रहे है कोई पूछता ही नहीं पूछेगा ही नहीं गश्ख खाके गिर जाएगा एक बाद सामेर को आजाने दोते हमारे अरे-अरे-अरे मेरे साइकल की चेज उतार गई अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-णाट वी नहीं एक उेए-दय्ट नहीं उता है एक है यहीं प्रूब ज़िए प्रूब ज़न को आजय को आए-पिस कि दोगा कर दिया मेरा भी और मेनी साइकल का भी बैडम अगर आपकी साइकल पर पॉपर लैंडिंग वसलिटी होती ना तो आज मेरा नम गिनिस बुक आप रिकार्ट में होता है आप विगड़ रही है विगड़ना तो मुझे चाहिए क्योंकि आपकी वज़े से मेरा चांस मिस हो गया कर दो मैं अपनी चांस की पड़ी है मेरी जान सेली जाती तो वाह आपको अपनी जान की पड़ी है और आपके चो मेरी जान ले लिए उसका कुछ नहीं अरे तुम्हारी जान को क्या हुआ है हट्टे-कटे तो हो उनके देखने से जो आ जाती है चेहरे पे रॉनक, वो समझते हैं, बीमार का हाल अच्छा है अजी महतरमा, अधी जिंदगी आपकी आर्जू में कट गई, और अधी आपके इंतेजार में कटी जारी है बाला करके आती ही नहीं हो, आय तो हूँ अगर आई हो, तो कुछ प्यार की बाते करो, जगड़ा क्यों कर रही हो? सुनील, जगड़ा तुम करते हो या मैं? पॉंट नमर वन, यूवाब नो बिजनेस तो बहेव लाइक देखने तुम्हें चुप करानाय का सिर्फ एक ही तरीका है सुनील, हमेशा चाल देते हो, आज सुंग लाइडिंग सिखेंगे कबाब में हटी एक नहीं दो दो क्या, क्या बोला? नहीं, मैंने कहा हुक्म, चलिए सिखा देते आज चलो सल्वा, मेरे लिए आशिक मिल गया, अब तो लगने की कोई जरूत नहीं है, समझे? आज देखना क्या शहजादा लगता है नवाब लगता है बस, सिर्फ शेरवानी में एक फूल की कमी है कनीद हादर है अरे, यह यह तो तो तेरी इपरादरीका है अगर आपको है हमत, तो जाकर अपनी शायरी उसे सुनाए तो चालेंज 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 तो अभी उसे शिशे में उतार कर आती है सुनिए ऐसा लगता है आपको कहीं देखा हूँ जरूर देखा होगा, मैं आम तोर पे आता जाता रहता हूँ याने बाहर कहीं शकल तो आपकी भी जानी माली लग रही है कुछ है ना, वो नुकत पहे पान की दुकान है वो आपकी है ना? मैं पान खाता हूँ लेकिन वो पान की दुकान मेरी नहीं है अच्छा वो समझ है, वो लेडी सेला आप कपड़े बहुत अच्छे सीते हैं मौतरमा, आपको गलत पैमी हो रही है वो आप शेर, आप शायर है ना? हाँ, मैं एक आत बार शेर तो कह लेता हूँ अगरा मिलावादी है मेरा नाम मुझे भी शायरी का बहुत शौक है पिरता हमारी अच्छी निलेगी आप मुझे पर एक शेर कहिए न अभी नहीं, मुझे जल्दी है, मैंने जाना है फिर कभी सही? सुनिए, आप ये लड़कों की कॉलिज में क्या कर रहे है यहां के जो प्रिंसिपल है मिसस बेग, उनसे मुझे कुछ काम है फिर तो आपका काम हो गया बड़ी खड़ों सो रहे है वो मेरी वालदा है जी अच्छी है अच्छी याद अल्ला याद अल्ला प्रिंसिपल का बेदा ना प्रिया तुझे तो मैदम, आपने कभी आज तब पोलो मैच देखा है? एक बार नहीं कई बार ये राजाओं बाथ्षाओं का खेल है गर्ल्स खेल के दौरान में कोई भी ऐसी वैसी हरकत मत करना क्योंकि प्रिंस ने खासतोर से हम लोगों को वहाँ इंवाइच किया है हमने रिक्वर्स किया था तब उन्होंने परमिशन दी और जो इतना शरीफ हो उसके साथ शराफत में पेशाना हासतोर से आप लोग याद लखना येस माम तुम्हे क्या लगता प्रिंस कैसा लगता होगा तुम बताओ मेरे खयाल में उसके सर पे ताज पगल में तलवार यहां से लेकर यहां तक जेवन में लगपत बड़ी-बड़ी मूछो वाला सफीद घोड़े पर सावार होगा हाँ आज का ये मुगावला सिंस आजुन से और रगबिर से में जीख होने जा रहा है सिंस अर्जुन से ही जीते आ रहे और फ्रेंज आजुन से जातार केंप अपने काभू में लखने हूए इस बोल के और पढ़ रहे हैं फ्रेंज के खड़े की रष्टा और उनके हाथों के छापने हाथ पले ही जाता है इस बोल होने ही आजा सब फिर सिर्ट इन इस आज आज पढ़ रहे हैं अब ये देखना है कि रिप इनको पुपने का बूले दाश्पाएंगे कि नहीं अब इस ने ये इनको बहुत बुपी देखों को पुपी होगारा तरकी दिल्गें कुछी निदा करें हैं और ये कौर्ण ने कौर्ण ये कौर्ण ये कौर्ण तरकी देखनी ने कौर्ण ये कौर्ण तरकी देखनी ने लेना बहुत ही मुश्टीन है कि चीद किसकी होगी आज में इस मेल के लिए बहुत वी अच्छा है अमीम मुझे प्यास लगी है हम क्या करें जब पाली प्याओ मिया तुम यहाँ खेल देखने आया हूँ कि हावा खोरी करने मैं मैं समझाता है कि तुमने मुझे बला है आपको खुश वहमी हुई है तो मैं कर जाओ फिर जो हमने कहा उस पर गौर्मन किजिये जो हमने नहीं कहा उस पर गौर्मन किजिये हमने कैसे हलिए जुआ शेयू यहाओ थेंक्यू, थेंक्यू, थेंक्यू बर्का, वह कितना हैंसम है, मैं तो इक्तम पागल हो रही हूँ और मेरे साथ उसके एक फोटो भी लेना हाँ, हाँ एक्सकेज़ मी, एक्सकेज़ मी हाँ प्रेंड, ये, ये मेरी प्रेंड है, राज हाई ये, लेकिन आपने अपना परिचय नहीं दिया मैं बर्का हूँ, राज की सहली वैसे आप बहुत खुबसूरत हैं आप भी बहुत खुबसूरत हैं बोला कह रही थी कि प्रेंड संता हांसम है इतना स्ट्रॉंग है उन्हें क्या कह रही थी, बोला आप अच्छा पूलो खेलते हैं Thank you आप पूलो क्यों खेलते हैं? मैं पूलो क्यों खेलता हूँ मैं पूलो इसदी खेलता हूँ के हाँ, मेरे बस घोड़ा है Autograph, Autograph Excuse me, Autograph please Sure क्या बात है? मैं Autograph दूँ कहा हूँ Paper, यहाँ अरे, मारा गया गरीब कौन? बई, जिसके हाथ में इनका हथ जाएगा यह मैं नहीं कह रहा हूँ, हाथ के लगी नहीं कह रही है राज के दिल पर जो राज करेगा, वो कोई गरीब नहीं राज गुमार होगा आपका बैर Thank you May I have a photograph please, आप दुनों का Sure वहाँ, that's better आये Thank you आये रापास आना आना Okay Okay Smile please Thank you Thank you आपका घोड़ा बहुत अच्छा है आपका घोड़ा बहुत अच्छा है हाँ, वो तो है क्या मैं इसे चला सकती हूँ तेके मैं तो मान जाओंगा, लेकिन शादिया नहीं मानेगा मुझे राइडिंग आती है Okay अगर आप जित करती हैं तो आपके रिस्क पर जाएए Thank you Thank you very much राज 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 किर जाएगी पागल हो गई है राज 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 क्या हुआ क्या हुआ सबकुछ ठीक है Oh your highness I'm so sorry I hope you लड़की आपको परिशान नहीं जी बिलकुल नहीं It was a pleasure They are very well brought up girls Thank you Come on girls Come on Bye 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 We have a complaint that you meet people outside with girls No madam Yes madam Yes madam But what is the bad thing? The bad thing is not But Do you know the car Yes madam Yes madam Yes Yes ma'am Yes ma'am Your daddy is here Daddy? Yes They want you to take out Christmas vacation You can go But don't forget Yes ma'am Yes ma'am Thank you ma'am Yes ma'am Yes ma'am Ah Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am Yes ma'am जब भी महबत में एक खास मकाम है शाट आप परका बारक बहुत बहुत मुबारक तुमारे डैड़ी को एम मेले का टिकन मिले वाला है तुमारी मम्मी की तवित कैसी है? यह बिल्कुल ठीक है बेटेड़ चलो कारिंजार कर रही है जो जो इसमें से कोई शांदार रॉयल परस्नालिटी उस्तुरे अरे नाज लुक अरे बागल इम कप्रों में कहा भाग रही है ऐसे तुमें जा सकती है बिकुछ भूत नहीं लग रही है तू तो क्या अरे अभी तो तुझे सजाएंगे प्रिंसेस पर आकर भेज़े आए आप अपने घर को गौर से देख लीजी क्योंकि मैं आपके घर से बहुत किम्ती चीज ले जाने आया हूँ अरे भाई तश्रीफ तो रखे पहले जा बहारों की मलका आज तेरा शहजादा पर कटे पंची की तरह तेरे कदमों में गिर पड़ेगा मैं कैसी लग रही हूँ? शान, शान हाई मलकाश शहजादा क्या सीन हुने वाला है? अरे तेरा भी किन देवाब है उन्ट्यार आपसे जो गोड़ा मैंने लिया था और इस जी दिया है आप जब भी हमसे सौधा करेंगे यकीनन फायदे में रहेंगे मैं इंसानों को पहचानने में गलती कर सकता हूँ लेकिन घोड़ों को नहीं मैं घोड़ों को पहचानने में गलती कर सकता हूँ? इंसानों को नहीं वैसे मैं आपके आएक अर्वी घोड़ी है, उसी सिलसले में बात करने आया था पापा अरे आओ बेटे आओ, अच्छा वह तुम आ गई प्रिंस, मेरी बेटी से मिली है नमस्ते मैं इसे पहले मिल चुका हूँ, बोलो के मैदार में तब ये बता नहीं था कि ये आपकी बेटी है तो आप मिल चुके हैं पहले, बड़ी अच्छी बात है आप दोने बाते कीजिए, मैं भी हजी हुआ हलो एक बोसा दे ना बोसा? किर ये किस स्टुपिद आज मैं ठक सा गया हूँ, कुछ अरे चंगली, मैं सलमा बोल रही हूँ हाँ, हाँ, बोलो तेरे बें दिल उदास है मुझे तेरे जल्वों की प्यास है वाह सो तो है, सो तो है क्या हो गया है तुम्हें? तुम्हें मुझसे? हाँ, है, है तो फिर बोलो न, तुम्हें मुझसे प्यार है? हाँ, मैं प्यार करता हूँ सभी अपनी माँ से प्यार करते है माँ? मैं भी करता हूँ तेरी माँ पीच में कैसे आगई? वो, वो तो शुरु से है भाई ये कौन पूछ रहा है हमारे बारे में? मा, वो, इकबाल ओ, इकबाल? हाँ वही इकबाल, क्या? इकबाल अच्छा, क्यों बटा इकबाल? आपके अमी जन आपसे प्यार नहीं करती है, क्या? लो, उसके तो फोनी बंद कर दिया वो, अमी वो ऐसा है कि उसकी माँ सौतेली है अच्छा, बेचारा बेचारा मैं, मैं तुम्हारे पिताजी से कुछ मांगने आया हूँ चीज कीमती है हाँ, कीमती तो है वो मुझे नाभी कर सकते जानदार है या बेजान? जानदार उन्होंने उसे बड़े, बड़े नाजों से पाला है हाँ, मैं समझ गई आप उस अर्भी घुड़े के बारे में बात करने आया है न जिसकी आखे बादामी है बादामी या आमर नाइस और बालों को छुआ तो ऐसे लगता है जैसे रिशम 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 हाथ लगाओ, तो ऐसे लगता है जैसे माकमल को छूदिया हो अरे मैंने आपके हाथ पर अपना नाम लिखा था आपने मिठा क्यों दिया शायद तक्ची से आई से लिखा होगा मिठ गया इस बारे से पक्ची से आई से लिखूंगा किव मी डाइनमिधे अरे, देख मैं हवा में उड्रा रे हाई, मार स्वी बभी कमान, लट्स प्लाइ वरी हाई मैं हू इसक बाज नजर बाज हवा बाज यस कप्टन, कमिंग, I'm कमिंग हुसन अता, बिजली घटा सब मेरे हमराज शहर शहर नगर नगर पाओ के नीचे आदिल पर जाने चिगर आ मेरे पीछे पंक पिना ही मैं तुझे परी बना दू चंदर नगर की चल कर सेर करा दू उड़ते हुए, मुड़ते हुए, मस्त हवा में फलक फलक धनक धनक बिखर फिजा मे नहुए शकबाज मगर तू मेरी हमराजए उड़ते हुए, मुझे नहीं तू चल निकले कभी आहा, कभी वहा ली जाए निक चाहे जाए बूल के दिन अगले पिछले प्यार किया अग चल निकले बूल के दिन अगले पिछले प्यार किया अग चल निकले ऐसे ही तेरे बातों से जाने होता है ये दिल परेशाँ पख हमारे तूठी जाए इतना उड़ो ना मेरी जाँ धरती ना बदले अंबर ना बदला दिवाना दिल कैसे बदले भोल के दिन अगले पिछले प्यार किया और चल निकले मैंने लुद्या के दिलों जां पाया है तुमको महरबा ओ मैं तुम सब क्या कहूं प्यूटी क्वीन मैं भी हूं हम नो किसी से दरेंगे खुल के मुहपत करेंगे मेरी दिवानी तुम हो तो दिल पर हमको अज़्दा ये पसंद है प्याले में खाली मदीरा नहीं है इसमें तुम्हारा भी गंग है जब इतनी अच्छे तुम हो तो जारं दिल मेरा कहते ना मचले भूल के दिल अगले पिछले प्यार किया हर चैनितले माना जाने जन मैंने तुझ से लगाया दिल तुझ से सजी है मेरे अर्मा की मेखिल कितना मैं चाहूं तुझे कह नहीं सकता, तुझे बिद एक पल रह नहीं सकता तुझे को पाने के लिए मरता है दिल मेरा, और मिलू तुझे तो डरता है दिल मेरा मसता ना बन के अगर लह दाऊंगा, गिरूगा मैं ऐसा के संबल नहीं पाऊंगा पहले ही मैं तो परेशा हूँ मेरे दिल बन मुझको सताना नहीं इतना मचल कर मेरी मजबूरी को समझ जरा जाने मन मेरे पिछे पली एक प्यार की दुश्मन पर मेरी जाँ क्या किया है मैंने तुझे दिस्दगी में मेरे लिए तभी आसे लराई आजाने तो आशकी में ऐसा नहोके अम्मी हमारी हम दोनों को मारे डाले भूल के दिल अगले पिछे ले प्यार किया और चल निकली कही यहाँ कही वहाँ ले जाए दिल जाए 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 जाहाँ आए जाए जाए प्जिल आए हका लेमी हे जाहाँ कि कहा जाय जाए इस साल मेरी वीरान जिन्दगी में प्यार और दोस्ती के फूल खिले है और आज वो फूल इस मैफिल में है चर्स क्या हुआ? आप लोग शेंपेन नहीं पी रहे? हम लोग शराब नहीं पीते अरे ये शराब नहीं शेंपेन है इससे खुशी की मौके पर पिया जाता है आज मेरे पैदा होने की खुशी में आप लोग शेंपेन नहीं पीएंगे बच्पन और जवानी के बीच एक अंदेखी देलीज होती है शेंपेन का ये ग्लास उस देलीज को पारकरने में मदद करेगा कम आँ चेर्स आज मुश्च इसे खुशू आपका पैलस बहुत खुमसूरत है पूरा देखना चाहूँगी खुमसूरत था तो नहीं यह आप क्याने से हो गया है आप बाते बनाकर टाल रहे हैं साफ साफ कहिए न कि आप दिखाना नहीं चाहते आप देखना चाहे हैं और मैं न दिखाऊ आईए मेरे साथ मरगा राज कहा है बतानी बतानी राज करें बतानी बतानी यहां, यह है मेरा बेडरूम, यहां मैं पिछले एक हजार साल से, अकेला सो रहा हूँ आपके उमरे एक हजार साल की है? मेरी नहीं, मेरे इंतजार की आपको किस का इंतजार है? उसका जिसन मेरी साल गिरा पर कोई तोफा नहीं दिया आप ठेरे, प्रिंस, बहला मेरे पास ऐसा क्या हो सकता है, जो मैं आपको दे सकती हूँ दे सकती हूँ रुको, रुको, जी क्या करी हो, सल्मा? तुम्हें कैसा लगा है? मुझे तो डर लग रहा है तुम्हें कैसा लग रहा है? मुझे ऐसा लग रहा है, जैसे मुगले आजम का सीन हो रहा है तुम सलीम हो, मैं अनार कली बैक्राउन में तांजिन गा रहा है आओ कोई आतो ने जाएगा? सब कुछ भूल जाओ, सिर्फ इतना याद रखो कि तुम बोज सलीम हो जिसने अनार कली के लिए अपने बाप से बगावत की थी आओ और करीम और करीम और करीम और करीम तुम पुछोग निया मैं तुमें यहां क्यों लाया हूँ? जानती हूँ क्या जानती हो? कि तुम्हारे मन में चोर है चोर कैसा? जो मुझे मुझसे चुरान चाता है इरादा क्या है? चोरी होने का सिनी सिनी I love you I love you too अब हमें जाना चाहिए तुम सच-बुछ जाना चाहती हो अगर आप सिद करेंगे तो मैं नहीं जाओंगे क्या करेंगे? अबॉशन? डॉक्टर का कहना है कि अबॉशन के लिए बहुत देर हो चुकी है तो फिर क्या करेंगे हम लोग? कुछ सोचते हैं हम सब उससे बात क्यों नहीं कर लेते? जिसके विज़े से हम सब परिशान है उससे बात करके क्या होगा? यह क्यों उससे कहेंगे कि शादी कर ले? अगर उसने इंकार कर दिया तो? तो फिर उसका सर फोड़ दे शुशुश। आस्ता बात कर दे और अगर उसके कोई सची मज़ बूरी हुए तो? जैसे? हाँ हो सकता उसकी शादी कहीं ओरते कहीं गए हो? फिर तो सच मज़ मसीबत में पसक है जो तक्तिर में लिखावा होता है, वही होता है. अब ये सोचो कि जो पैदा होने वाला है, उसका क्या करना है? सीधी सी बात है, जब हमने आपस में फूल बांटे हैं, तो दाग भी बांट लेंगे. दोस्ती का तकाजा तो यही है. फिर तो ऐसा किया जाए, कि जो भी पैदा होने वाला है, उसके लिए हम तीनों ही माँ बन जाएं. ताकि वो अपने आपको बदनसीब नहीं, खुशनसीब समझे, कि उसकी एक नहीं, तीन-तीन माएं हैं. और किसी के माते पर दाग भी न लगे. तो यह वादा पका? पका, बिल्कुल पका. पोड़न साहिपा, आदाब. अरी सलमा, अचानक यहां कैसे? बस यू समझ लीजी कि मोहबबत में बंधे हुए खीचे चले आया. या फिर कोई जरूरी काम ले आया? आप पॉरण दिल के बाद कैसे समझ लेती हैं? कभी मैं भी तुमारी उमर की थी. हाइ, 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 हाइ. क्या दिन थे वो जवानी के? एक दिन यू हुआ, कि मैं जाए. तो माशाला आभी भी बहुत खुबसूरत है. खुब मसका लगा रही हो. जरूर कोई खास काम है आज? ये रखिये. तरस हजार है. और पैसों की जरूत पड़ेगी. दे दूंगी. लेकिन किसलिए? यहाँ बहुत सारी पैवट बंगलोस हैं. है ना? है. क्या है क्या आप एक साल के लिए किसी एक पंगले को अपने नाम पर बोक कर लिशी? हाँ? लेकिन क्यों? हनी मून मनाने के लिए? मेरे नसीब में वो कहाँ मून तो बादलों में छिप गया और हनी किताबों के दीमक जाट गया. वाह! क्या बात है? बात यह है कि कॉलेज की अम्तिहान एक मेन के बाद खत्म हो जाएंगे. उसके बाद मैं उस बंगले में रहकर जनलिजम का कोर्स पूरा करना चाहते हूँ. फिर घर जाओंगी. वो चाल थी सलमा की. तबर्दस चाल. प्राइविट बंगलो उन तिनों ने मिलकर बुक किया था. ताकि तुम्हे जनम दे सके. तो क्या सलमा मेरी मा है? वो मैं नहीं जानती. कोई नहीं जानता. जिस हुशारी से उन तिनों ने ये काम किया, कोई जान भी नहीं सकता था. उनको जो करना था उन्होंने किया. मगर उसके सजा मैं काट रही हूँ. फिर क्या हुआ? इम्तिहान खत्म हो गया. कॉलिज बंद हो गया. मगर वो तीनों यहीं थी. एक दिल एक जान एक है हमारा जान. सबसे जुदा अपनी जमी जुदा है आत्मा. हम सबका हर्मा है हम सबकी उमंग, हम सबकी उमंग, हम सबकी तरंग. अपने तो अपने हैं सब एक ही रंग, एक ही जवान. Wow..what a lovely place,lockine,my my. What a lovely place!!! My,my. Lovely location my,my. दुनिया की सारी रस में, बुढ़ी पुरानी रस में, अपने जवाई रादे, अपकोर्स, वी अर्मोर्स नंधा का एक महमा, है जल्द आने वाला, एक गुल है खिलने वाला, वो गुल तो मेरा होगा नही नही मेरा होगा, नही नही मेरा होगा छोड़ो ये जगरा, हम सब का होगा हुआ! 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 कर दो कर दो आज की घड़ी है क्या भरी पीन डाली आएकली इस कली को मिलके हम इस तरह खिलाएंगे दुनिया के चमन का सबसे हती फूल से बनाएंगे हाँ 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 फूल से बनाएंगे होगी ये सुहानी पर्यूरे सिरानी बोलने लगेगी जब हम सचा बना के तब सुप स्वीट स्कूल लेके जाएंगे शिक्षा इसे दिलाएंगे स्कूल से एक ओलेज तब यूनिवर्सिटी के ओलेज तब पहुंचेगी जब हम इसको तब भेजेंगे देश के बाहर और ये वहाँ से आकर पहुंचे सजेगी प्यारी लगेगी तब परिया के देश से एक शहजाद आएगा डौनी में इसको विठा कर देन जाएगा हाले जाएगा हम इसको रो रोकर रुखसत करेंगे पासू बहाएगे आहे भरेंगे ये पी दे ये थी जाएग ये थी हमारा जाएग ये जाएगे ये जाएगा वो तुम्हारे खर्च के लिए बराबर रुप्या भेजती रही, तुम्हारा हालचाल पूचती रही काकस के तुकड़े तु भेजती रही, क्या खुद कभी हाई मुझे मिलने लेकिन ये आपके पास से अनाधा अश्रम कैसे पहुंची मैंने उनके कहने पर इसकी अच्छी परविरिश के लिए इसे शांती देवी बालने के तन में दाखल कर दिया कहीं इसके वज़े से दुनिया वाले उन पर कोई दाग न लगाया क्योंकि तब तो उनकी शादी भी ने हुई थी और उनके आगे एक लंबी जिन्दगी थी जीने के लिए और जिसको उनने जिन्दगी थी क्या उसके लिए उनका कोई फरस नहीं था अगर नहीं था तो मुझे जनम देते मार क्यों नहीं दिया पताईए क्या कसूर था मेरा, क्या कसूर था मेरा जो हर कोई रद दिखा कहा कर समझ कर मुझे एक दूस्य क्या वाले करता रहा उन्होंने मुझे जिन्दगी थी वगर जीने कादिकार नहीं दिया जीने कादिकार नहीं दिया मुझे झाल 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 मैडम आपसे एक रिक्वेस्ट थी वह क्या है कि हमारी मैग्जिन चाइल साइकॉलोजी पर एक समिनार कर रही है इसी महीने की पच्चिस तारी को और हम लोगों को बहुत खुशी होगी अगर आप आप पर तश्रीप लाएं प्लीज जरूर रहे तहां जी काथ थैंक्यू मैडम सॉरी लेट गो चले शुक्त अब मैं हेल्थ एंड वेलफेर मिनिस्टर बरखा देवी से प्राथना करूँगा कि अब वो इस आराम घर के उद्गाटन के खुशी के मोके पर कुछ शब्द करें मैं रामपूर के वाजियों को मुबारकबात देना चाहती हूँ कि उन्होंने इन बे सहरा बच्चों के बारे में सोचा इन बे घरों के लिए एक घर बनाया लाखों बच्चे इस देश में एक घर है बे सहरा है यह रात अपने माबाप के प्यार के लिए तरस रहे हैं मैं कहती हूँ कि अगर हम अपने बच्चों की परवरिश नहीं कर सकते उन्हें बाल नहीं सकते तो हमें उन्हें पैदा करने का कोई हक नहीं है मेरा बस चले तो मैं हजारो यतीमों को अपना लूँ मैं आप सबको अपनी मिनिस्टी की तरफ से पूरा यकीन दिलाती हूँ कि हम आपकी पूरी मदद करेंगे थानियवार Excuse me ma'am एक मेडम Excuse me आओ नौस्त बगदिव मैं बेजारा बच्चों के आराम घर के लिए एक लाग रुपे का चेक पेश करना चाहता हूँ Thank you आए मैडम Excuse me ma'am ये इन्विटेशन ताद है हमारी मैटसिन के सिलवर जूबली फांक्शन का अगर आप आएंगी तो हम अपने आपको बहुत खुश नसीब समझेंगे कोशिश करूँगे Thank you अरे मेरे राजा बेटा डूइस जीता अरे हां चलो अरे Good boy Very good boy इतना प्यार एक घोड़े से? इतना प्यार तो कोई मा भी अपनी वलाद से नहीं करती होगी ये कोई मामुली घोडा नहीं है रेस का घोडा है प्रिंस अब्दुल्ला इसका बाप और सिंदरेला इसकी मा है इसकी भेहन थंडरबर्ड इस साल की डार्वी भी जीत चुकी है एक्चुली मैठम हम आपको इसी सिलसिले में इन्वाइट करने आये थे जिस थंडरबर्ड की आप बात कर रही है कल होटेल रिस इंटरनेशनल में उसका आक्शन होने वाला है अच्छा उसके लिए तुम्हें कोई भी कीमत देने को तयार हो अगर खरीदने का अरादा हो तो बोली यहां नहीं होटेल में चलकर लगाईए शाम को साड़े आट बजे आएंगे ना अच्छा अभी तो हुई जवा मैं हाय फस गई कहाँ अभी तो हुई जवा मैं हाय फस गई कहाँ है जी कोई मारे मुझी कोई शारे यम यम मा मैं हुँ अकेली बाई है हाय बारो मैं चलो मेरी मा अभी तो हुई जवा मैं हाय फस गई कहाँ हुई जवा मैं हाय फस गई जवा मैं हाय फस गई कहाँ अभी तो हुई जवा मैं शारे यम फस गई कहाँ प्यार की कभी नजर से भी देखिये ए गिरे कुए निज़ा है तुना फैकिये फैकिये प्यार की कभी नजर से भी देखिये इस दिन की मैं तो तंजी ये है महफिल श्रीमों की मिलकर बड़ेगी हिस्सत कुछ हम खरेबों की किया है जवा है इस्सत वाल यहाँ आजी नहुए इस्चमा मैं हाई पत्प जईगा haaa झाल कर दो कर दो कर दो कर दो हो यहाँ वहाँ जो बेखी दूए शान से, शान से मौन लो तुही में चाहू जिलो जान से, जान से मैं तो पूरा कर दूए ये भी तुम्हारा सपना कर ये बताओ दूमें है कौन मेरा अपना है हो मेरा अक्ला तुसी की लगन में फिरो में कहां कहां कुम्हाँ अभी तभूई जवाँ मेह थाई भत गई कहां है जी कोई मारे मुझी कोई शारी यक्मा यम्मा मेह हूँ अक्ली कोई ये है हर्मारो बचलो मेरी पाँ हूँ अभी तो हूई जवाँ मेह हाई फटे गई माँ हूँ जवाँ प्रोहाणती सरीम जहराई झाल मुझे बुला गया था कि किसी मागजीन का सिलवच जबली फांक्षन है जी मुझे कहा गया था कि चैल साइकॉलजी का सेमिनार है और मुझे कहा गया था कि यहाँ डार्वी के घोडो का आॉक्षन है हम तीनों को एक चगा बुलाने का मतलब कौन है यह और क्या चाहती है हमसे पर्खाद देवी, Health and Welfare Minister Mrs. Salma Akrambeg, Principal of St. Reza's Women's College Princess Raj Lakshmi Arjun Singh आप मेरे इस करीब खाने में तश्रीफ लाई है मेरे लिए बहुत हिज़त की बात है आप तीनों को एकठा देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है आप लोगों को भी खुशी हो रही होगी एक दूसर से बहुत सालों के बाद मिली है है ना अरे क्या बात है मैंने इतना बड़ा काम किया इनाम न सही कम से कम शुक्रिया तो अदा कीजिए हम यह इस घटिया जगे बे बुलाने का मतलब अपना नाश दिखाने के लिए कैसा लगा? बहुत गंदा भाहिया तुम्हे करते हुए शर्म नहीं आ रही थी मुझे तो देखते हुए शर्म आ रही थी ऐसा नाश तो कोई आवारा लड़की ही कर सकती है अब ठीक कहती है लेकिन मैं क्या करूँ मेरी परवरश एक ऐसे माहुल में हुई है जहां मुझे बच्पन से सिर्फ यही सिखाय गया है के हवस केमारे मर्दों की प्यास बचाओं और अपने जिसम की नुमाईश करके उनका जी बहलाओ अपने शौक को मजबूरी करनाओं मन दो यकिन कीजिए आपने तो चाइल साइकोलोजी पर किताब लिखी है ना अपने माभव की महबबत से महरूम लड़की जब बाजार की रॉनर बनेगी तो वो वही करेगी ना जो मैं कर रही हूँ तुम बाजार में रखा हुआ मर्दों का गंदा खेलोना हो यह तुम खुद मानती हो फिर भला हम जैसी ओरतों को तुमसे क्या दिल्चस्पी हो सकती है क्यों आप जैसी ओरतों को सर्फ घोडों की नसल में दिल्चस्पी है इंसानों की नहीं मेरा वाक्त बहुत कीम्ती है जो भी कहना चाहती हूँ चल दिको मालुम है, मैं जो कहने जा रही हूँ, वो भी बहुत कीमती है आप तो अपने भाशन में हजारों यतीमों को अपनानी की बात करती हैं मां भी यतीम हूँ, मुझ से मेरी मां बच्छड गई है, मिलवा दीजे न मैं पूछती हूँ, अगर तुम्हारी कहानी सची भी है, तो भी इसे सुनानी के लिए तुमने हम तीनों को हैं क्युचना इसलिए, कि आप तीनों का मेरी जंदगी से बहुत गहरा तालोग है पेज को पालने के लिए अपने जिस्म की नुमाईश करने वाले तेरान हमारा क्या तालोग हो सकता है? तो सुनिए, आप तीनों महान हस्तियों में से, एक मेरी मां है तुम अपनी वकाद से आगे बढ़ रही हो तुम्हारी यह हिम्मत के तुम हमें अपनी मा का हो, तुम हमें ब्लैकमेल करना चाहती हो मैं और अपनी मा को ब्लैकमेल करूँ? नहीं मैं जानती हूँ आप लोगों को समाज में बहुत बड़ा मकाम है घर, प्रहस्ती, बच्चे, दौलत, शहरत मैं जानना चाहती हूँ तो सिर्फ इतना क्या आप तीनों में वो कौन है जिसने जवानी में हवस के गुल खिलाए और जिसका जीता जाकता नतीजा मैं आपके सामने खड़ी हूँ यह लड़की या तो पागल है या बहुत चलाक मर्दों को लूटते लूटते सायद इसने औरतों को लूटने का तरीका भी सीख लिया है बहात देर हो चुकी है मैं चलती हूँ एक ज़रूरी मीटिंग पर जाना है रुकिये आप इस लॉकिट को पहचानती है पीरो सहेलों की दोस्तिकी निशानी एसार भी सलमा, राज, परखा जिनोंने अपना कोई भी राज एक दूसरे से कभी राज नहीं रखा यह तक कि महपत का रंगीन खेल खेलते खेलते उनमें से एक माँ बन गई तब तीनोंने मिलकर कोल्डन वाली फार्म के राय पर लिया और दुन्या की नजरों से छुपकर एक लड़की को जनम दिया उनके इस पाप में टॉक्टर पटवरधर ने भी उनकी मदद की बच्ची को रजा के हवाले करके वो छलती बनी फिर कभी न लौटकर आने के लिए अब आप पैचानते ये इस लोकट को ये वही लोकुट है जो अपने इस मासूम बच्ची की गले में डाला था मेरे गले में मेरे गले में डाला था पैचानिये इस referring लोके नहीं पहचाना न चले जाए यहां से आप में से कोई भी मेरी मा कहलाने के लायक नहीं है मैं जिस कीचर में पलती आई हूँ अपनी बाखी जिन्दगी भी वही काट लूँगी चलते हास्ट, चलते हास्ट... चलते हास्ट! पत्थर है पत्थर प्यार भीक से नहीं मिलता अरे मैं तुमसे पुछता हूँ तुम्हे माँ की जरूरती क्या है और हो भी ऐसी ऐसी माँ की इन लोगों के लिए तुम मर चुकी हो और अच के बाद तुम भी इन लोगों को भला दो हो परदा नशी तुम छुपो लाख हम से ये दिल आशना है तुम्हे जानता है तुम्हे जानता है तुम्हे चाहता है तुम्हारे ही दावन पना चाहता है तुम्हें जिल्बिलोटे सितारों में देखा जवानी की मस्त बारों में देखा ये दिल आशना है तुम्हें जानता है तुम्हें जानता है तुम्हें चाहता है तुम्हारे हितामन बना चाहता है जुदाई की पुरसाद आहां में देखा गले मिलते काली घटाओं में देखा ये दिल आशना है तुम्हें जानता है तुम्हें जानता है तुम्हें चाहता है तुम्हें जानता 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 है इसी जती, ने, लेकिन सितारा तो छोटी है, इसके बगेर हम, उच्छी दिनों की तो बात है, सितारा को हम रजिया के हवाले कर रहे हैं, और उसके बाद, हम इसे जिसके भी पहली इशारी होगी, वो इसे अपनाएगी, वो इसे अपनी बेटी बला कर पालेगी, हम, आप तीनों महान हस्तियों में से, एक मेरी माँ है, आप पहचांती इस लौकित को, आप तीनों महान हस्तियों में से, एक मेरी माँ है, आप तीनों महान हस्तियों में से, एक मेरी माँ है, आप तीनों महान हस्तियों में से, एक मेरी माँ है, आप तीनों महान हस्तियों में से, जाने क्या बादलों की दर्मियां साजश हुई उसका घर मिट्टी का था, उसके ही घर बारिश हुई उसकी बरबादी की जिम्मदार सिर्फ आप है माडम इसलिए कि सबसे पहले शादी आप की हुई थे मेरे ससुराल का महल ऐसा था कि मैं उनसे कुछ क्या नहीं सगी बच्चों के लिए किताबे लिखना बहुत आसान है मगर उनके लिए लोरियां गाना बहुत मुश्किल है ज्यादा मेरा मेमुद हमाली बताए सितारों को धोने के लिए आप दोनों ने क्या किया आप तो बस घोड़ों की नस्रों की जानकारी हासिल करती रहीं शाट आप राज मैं भी चिला सब्सक्राइब अरे तुम क्या चिलाओगी तुम तो शुरू से ही बस रूमेंटिक रही हो तुम्हे अक्रमिया मिल गए तो बस तुम्हे सब कुछ मिलिया उसके बाद तुम्हे सितारा की कभी याद आई होगी आरे यह सवाल उनसे क्यों नहीं करती मंत्री जी से दड़ लगता है क्या मैंने सितारा को तुम लोगों से ज्यादा ढूंड़ा है बोलने का क्या है कुछ भी बोल सकती हो जूट बोलना तो तुम नेतां की आदत है जूट का भी राजनीती में एक खास मकाम है फिर मकाम सितारा भी तो पिछाड कर हमको मिली है हमने पहले भी कुछ वादे किये थे आज हम फिर से एक वादा करते हैं मकर इस जिरादे के साथ कि हम इसे पूरा करेंगे सितारा हमारी है और हम वादा करते हैं कि हम उसे उसका अधिकार दिला लाकर रहेंगे कब बुलाएंगे भाई अभी बुलाते है अभी बुलाते हैं कहा थे आप लोग, कबसे इंतिदार कर रहे हैं बैठी कितना बड़ा अदनी उतना ही लंबा इंतिदार यहां किरीद लगती है मिस्टर देगरुजे सिंग, मिनिस्टर साहिबा ने आपको बुलाया है Excuse me, सिर्फ आप देखे, मेरे पास वक्त बहुत कम है आप जो भी कहना चाहते हैं, जल्दी कहिए Madam, आपके Director of Health Services ने मेरी Factory का license आपकी Factory का license cancel कर दिया क्यूंकि आपके Company के बनाए गई दवाईयां सब standard थे मिनिस्टर साहिबा, जरूर कोई गल्दी हुए होगी मुझे एक और मौका दीजे न मैं पार्टी के election fund के लिए ये दस लाग का चेक लाया हूँ लीजे न ये में को वाँ बाल काल की अनी मुन मना रहे जवानी में तो इश्ट सभी करते हैं आपने भी किया होगा लेकिन इतनी गिरी पड़ी लड़की के साथ अच्छा ही लग रहा आपने मुझे बिलाए डैड? करन मैं तुम्हे जितना उपर उठाने की कोशिश करता हूँ उतना ही तुम दलदल में दिश्टे जा रहे हो क्यों डैड? मैंने तो ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे आप पर हराफ आए लेला एक कैबरे डांसर है अयाशी की चीज है होटेल के किसी कमरे में तुम उसे अपनी पिस्तर की जिनत बना लो मुझे कोई इतरास नहीं लेकिन इस तरह पबलिक में बहुं में बहाइं डालकर गूमना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं Excuse me dad आप मेरे बाप है लेकिन शायद यहसले शर्मनागबाद किसी बाप में अपने बेटी से की हो पहले तो आपने ही अपने होटल में उसे कैबरे डांसर बनाया और फिर कहते हैं कि वो याशी की चीज है नहीं रहा है पहला कोई चीज नहीं है वो एक जीती चाती लड़की है लो तो मैं उसका सहरा बनूँगा शादी करूँगा उससे हर्गेस नहीं तो तुम मेरी बात नहीं मानोगा सिर्फ ये बात नहीं मानोगा ये फाइल देखते हो? जी, क्या है इसमिल? तुम्हारे बाप की फैक्टरी का लाइसंस कैंसल कर दिया गया है बिल्ली में बचाथ की एक और कोशिश की जा सकती है इसलिए इस फाइल के साथ राज राथ तुम दिल्ली जाओगे लेकिन क्या तुम अपने बाप के लिए इतना नहीं कर सकते? आपने मुझे बलाया सर होटेल के ग्राकों का दिल बहलाते बहलाते तुम मेरे ही बेटे के दिल पर कबजा कर बैठी उससे शादी करने के सपने देखने लगी वो जवान है, बेवाकूफ है लेकिन मैं तुम जैसी बाजारी लड़कियों को अच्छी तरह पहचानता हूं अगर तुमारी नजर दौलत पर है, मिल जाएगी लेकिन याद रहे, एक कैबरे डांसर राय बहादर टिकवजे सिंग की बहू कभी नहीं बन सकती राय साब को तुम जैसी हरसीन और जवान लड़की से बात करने का तरीख ही नहीं आता अरे उनकी नौक्री को गुली मारो और मेरे साथ हौंग कॉंग चलो, वहाँ मेरा फाइफ चार होटल है तुम्हें शेदादियों की तरह रखूंगा और फूलों की तरह पेशाओंगा अंकल इस वक में बहुत अपसेट हो क्या का अंकल लगता है वाकई अपसेट हो बाद में बात करूंगा सर, लेला आज भी कैबरे करने को तैयार नहीं आज ये तीसरा दिन है जब वो इंकार कर रही है उसे क्या मैं मुफ्त की तंखा दे रहा हूँ ठीक है आज इस हुटिल में ये उसका आखरी दिन भी है निकल दो से हुटिल esta Aka लृपसे! चवर बुम्चिक, खिर! हमाओ लुम्चिक.. नप बुम्चिक! नपुम्चिक! ऐसी सुन्सान जगा पर इतनी रात को कोई अकेला निकलता है, कोई अक्कल वकल है कि नहीं? अरे, इस तरह क्या देख रही हूँ? क्यों, मेरे डांट ना बुरा लगा ना? नहीं, अच्छा लगा इतने अधिकार से आज दे किसी ने नहीं डाटा मुझे चलो, गारी भी बेटो, तुम्हें जाना कहा है? किसी भी सडक पर किसी भी सडक पर? मैंने पूछा तुम्हें जाना कहा है? मलूम नहीं तुम्हारे माबब कहा है? वो नहीं है इसका मतलब वो.. मैं उनके लिए मर चुकी हूँ चलो जी, लेकिन.. देखो तुम्हें अदिगार जिताना अच्छे लगता है न वह यह अदिगार जिता रहा हूँ मैं थोड़ी देर में सुरजने करने माला है आओ लेकिन है पत्त क्यों नहां झाल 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 हुए अपुर्ण ग। है पहुँए हाव इसे क्या देख रही हूँ, मैं इसे अपने साथ लेकर आया हूँ, अपनों के होते हुए बिचारी अके लिए, अरे तुम महा क्यों घड़ी हो, यहाँ बहुत लाचारे बिचारी, इसने अपने बारे में मुझे सब कुछ बता दिया, यह कुछ दिन हमारे साथ रहेगी, ठकी हुई यह, तुम इसका ध्यान रखो, मैं अभी आया घबराये नहीं, मैं आपके बारे मुझे कुछ नहीं बताऊंगी जो अधिकार आप मुझे खुशी से नहीं देना चाहती, उससे मैं जबरदस्ती नहीं छीनूगी सितारा जी लैला, आज दिवाली है और आज के दिन हमारे घर में जशन मनाया जाता है इस त्योहार के दिन हमारे घर की ओरते इस रंग का पोशाक पहनती है लो, तयार हो जाओ घर की ओरते? महमान भी तो अपनी होते हैं दोस्तों, अब इस खुशी के मौके पर जनाब पंकर जुदास हमें एक गिस सुनाएंगे इस मौके पर जनाब साहिर का एक बहुत ही मशूर शेर मुझे यादा गया के हम गम जदा हैं गाएं कहां से खुशी के गीत देंगे वही जो पाएंगे इस जिन्दगी से हम वाह, बहुत खुशी है हम भी सुनें के खुशी और गम का मिला जुलान शाक कैसा होता है ये आरजू थी के हसकर कोई मिला होता कहीं तो हमसे किसी का दिल लाश ना होता किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे सबाब हिलाई न कोई पयाम अपनों का सबाब हिलाई न कोई पयाम अपनों का सुना रही है फसानी इधर उदर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे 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 मुआप कीजे जो मैं अजनवी हूँ मैं है फिल में के रास्ते नहीं माहूं इस नगर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे मुझे वो दर्द है के जिसे सहसकूँ न कह पाऊं मिलेगा चैन तो अब जान से गुजर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो न देखा निगाह भर के मुझे गया फिराज का दिन भी उदास करके मुझे किसी ने भी तो ना देखा निगाह भर के मुझे निगाह भर के मुझे दुनिया में तु आई है अश्क पीने के लिए मुस्कुराना ही पड़ेगा तुझे जीने के लिए आओ अरे आओ भी, come on अर्जन सिंग जी, आपकी महफिलों में तो हमेशा शरीफ और इजददार लोग शरकत करते आए हैं लेकिन आज आज की महफिल में भी आप जैसे शरीफ और इजददार लोग आए हैं मेरा इशारा औरतों की तरफ है औरते भी शरीफ घरानों की आई हैं शरीफों का लिबास पहनने से आवार की शराफत नहीं बन जाती देखिये, आप मेरे महमान हैं, लेकिन आप हट्रे आगे बढ़ रहे हैं I'm sorry Mr. Arjun, लेकिन मैं यह जानना चाहूंगा होटलो मेरे नाच करने वाली यह लड़की हमारे घराने की औरतों में क्या कर रही है मैं भी जानना चाहूंगा हालात की मजबूरी से अगर इंसान की जड़ में गिर जाए तो उसका खुन गंदा नहीं हो जाता यह आपका वहम है या यकीन मैं अर्जुन सिंग यह मेरा यकीन है राज मेरी पत्नी है यह मेरा यकीन है लैला शरीफ माबाप की बेटी है यह भी मेरा यकीन है तो फिर आप तो यह भी मालूम होगा कि इसके माबाप कौन है आप नहीं जानते तो जाने दीजिए ये लड़की तो जानती होगी के इसके माबाब कौन है अरे सहाब जो लड़की कोठों पर पली हो होटलों में नाच करती हो उसका इस हवेली में क्या काम देखिए ये मेरी मुजज़ महमान है हमारे घरों में महमानों की बेज़ती बरदाश नहीं होती ठीक है तो फिर हम लोग यहां का कर रही है हमें आगे दीजिए आँ भाई चलो चलो साहिबान इस महफिल में हमारी कोई जगे नहीं है चलो भाई रुकिये आपका मेरे खोन के बारे में क्या ख्याल है वर्खा देवी जी हम साथ नसलों से आपकी चौकट पर सजदा करते आ रही है आपके बारे में भला इस लड़की की रगों में मेरा खोन दोड़ रहा है लैला मेरी पेटी है पर्खा देवी जजबात की रों में बैकर शायद आप कुछ गलत कह रही है आप शायद यह कहना चाहते हैं कि आप इस लड़की को गोद ले रही है जी नहीं, मैं यह कहना चाहते हूं कि लेला मेरी बेटी है इसे मैंने चनव दिया है बर्खा देवी आप जैनती कि आपके इस बयान से आपकी पार्टी और सरकार पर क्या सरपड़ से है मैं अभी और इसी वक्त पार्टी और सरकार से इस्तिफा दे रही हूं वा बर्खा देवी जी वा आप तो बहुत ऊची हस्ती निकली है हम सब के सामने कबूल कर लिया कि आपकी बेटी है अगर जहमत नहों तो यह भी बता दें कि इस बच्ची का खुशनेसी बात कौन है क्योंकि दुनिया वाले सिर्फ यही जानते हैं कि आपने आज तक शादी नहीं की पब्लिक विगर होने के नाते मैं आज तक आप यहर सवाल का जवाब देती आई हूं लेकिन आज के बाद किसी को कोई हक नहीं बनता कि मुझे कोई सवाल करे अगर हक बनता है तो सिर्फ लेला का जल सितार आओ बेटी आओ यह तेरे नाना नानी का खर है अच्छा साथ से बन पड़ा था अफ़ो क्या हालत हो गई है मुझे तो वक्त ही नहीं मिला यह आने का क्या सिधार, एक प्यास थी कि बुचते नहीं थे हम कहीं जाकर दिल को राहत मिली है अब हम एक कोई जुदा नहीं कर सकता लोगए थी है। तुछ यह महिने की थे जब हमने तुझे रजया के हवाले किया था और उसे कह था कि तुझे शांतिने के तन में रखे सल्वा राज और मैं तरस चाते थे तुझे देखने के लिए ठप रजया, तुझे छुपाकर ले आती थी हमसे मिलाने एक दिन में तुझसे मिलने आये, तो मुझसे कहा गया, कि तु खो गई है, मेरी सितारा खो गई है, तुझे धुनने के लिए हमने समीन आसमा नेक कर दिया, और तु नहीं मिले, मुझे ऐसे लगा, जैसे मेरे शरीर का एक आंग तूट गया हो, मैं हार गई, तूट गई, मर ही जादी, तेकि एक अलगी सी उमीद थी, कि तु मुझे मिलेगी, मुझे मिलेगी, अमा, आज, आज मेरी सितारा मुझे मिल गई है, सितारा, यह, मुझे माफ करतेगी ना, ना, हो, तुमने आज का पेपर पढ़ा, लैला मिनस्टर साहिब आप बर्खा की अपनी नाजाइज बेटी है, यह बात उसने मान ली, जबके इसकी वज़ा से उनकी कुर्सी भी जीनी जा सकती है, कसम से भाई बड़ी बोर्ल औरत है, नहीं, बलकि बहुत कमज़र माँ है, जो बहुत आसानी से इंतिकाम ले सकते हैं, अड़े, आप फिकर क्यों कर रहे हैं, राय साहब, यह इंतिकाम का डेपार्टमेंट मेरा है, मैं समझा लूँगा, मैं बड़े काम की चीज़ हूं, करन, मैं लैला बोल रही हूं, अरे लैला कहा हो तुम, मैं जब से आया हूं तो म मेरी मा करन, क्या, मा मिल गई, कौन है वो, मेरी मा, मेरी मा बर्खादेवी है, बर्खादेवी, उन्होंने मुझे सब के सामने स्विकार कर लिया, तुम यह जल्दी आजाओ, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूगी, करन, जल्दी आओ, ओके, बाई सितारा, मैं ज़रा दफतर होकर आती हूं, मा, मुझे मेरी पापा के बारे में कुछ बताओ, क्या देख रही है, मैं और तुम्हारे पापा, एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, सुनील के साथ जीवन बिताने के लिए, नजाने मैंने क्या-क्या सोच रखा था, लेकिन चोटी-चोटी बातों को लेकर हमें जगड़ा हो जाता, एक दिन हम अरजुन सिंग की पार्टी से लौट रहे थे, उस शाम उसने मुझे ऐसी बात सुनाई, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं, मैं कुछ सालों के लिए अमेरिका ट्रेनिंग में जा रहा हूं, ले ली, तो को हम शादी करके खटे चलेंगे, मैं तुम्हे अपने साथ नहीं ले जा सकता, क्योंके रूल्स इसकी इजासत नहीं देते, सुनील, तो मेरा क्या होगा? तुम्हें इंतजार करना होगा, आई यू मैट सुनी, मैं इतना लंबा इंतजार नहीं कर सकती, इसका मुदब तुम मुझसे प्यार नहीं करते, तुम मुझसे प्यार नहीं करते, अगर तुम मुझसे प्यार करते हो, तो हम दोनों शादी करके अमेरिका क्यों नहीं जा सकते, तुम तो शर्त लगा रही हो, बरका शर्तों पर प्यार नहीं होता, सुनील, तुम्हें सिर्फ अपने करियर से प्यार है और तुम चाहते हो कि तुम्हारे करियर के लिए मैं अपनी जिन्दगी साकरफाइस कर दो तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करती I love you very very much पर मेरे भी कोई मजबूरी है मुझे तुम्हारे कोई मजबूरी वजबूरी नहीं सुननी तुम अमेरिका जाना चाहते हो जाओ चले जाओ अमेरिका, मुझे अपने हाल पच्छों वरका मेरी बात तो सुनो तुने मुझे और कुछ भी नहीं सुनना है आज मुझे तका चल गया कि तुम उसे प्यार नहीं करते है चले जाओ अमेरिका, जिस लिए लोट लिए लोट उस दिल के बाद मैंने उस से मिलने की कोशिश नहीं की थोड़े ही दिनों के बाद वो अमेरिका चला गया एक दिन मुझे पता चला मैं मा बनने वाली हूँ मैं अपने खुश हवास खो बैठी ऐसे मेराज और सल्मा ने मेरा साथ दिया तुनिल कहा गया किस हाल में है मुझे आज तक पता नहीं चला सितारा मुझे जिन्दगी बहुत उल्ची हुए है लेकिन उमीद है तेरे हर सवाल का जवाब मिल क्या होगा अरे वाह अकेली ही बेटी के प्याद पर हख जाता रही है हम भी अपना हिस्टा ले ले आए है यादर का इंसान की जिन्दगी में एक हास मकाम है आज पीते हुए दिनों को याद करकी कितना मज़ाएगा पहले तो हम तीन सहिलियां थी आज हमें हमारी चौथी सहिली भी मिल गई बाते करेंगे, खाएंगे, पीएंगे और बस पता भी नहीं चलेगा कि सुभा, दुपैर, शाम कब कर गई तुम अपनी नहीं सहिली से बातों का सिलसिला शुरू करो मैं दफ्तर जाकर इस्तिफा देकर आती है अच्छा, रस्कुले लादा मत भूला हाँ हाँ, हाँ, ले आओगी अरे सुरो, वर्खा कहने से पहले किचन का समान तयार करते है चले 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 लगा, अच्छा लगा लगा, ये भी अच्छा लगा बगाई लो नी, नी ये भी अच्छा लगा बगाई, रुक जाओ ये अच्छा नहीं लगा अगर ज्यादा उश्चारी दिखाईना तो भेजाव रादूगा समझें? चुप चाप हमारे साथ चलो, में चलो बच्छाओ, उच्छो तुमझे बच्छाओ सितारा, राथ सल्मा तरी रामु काका क्या हो रामु काका? बर्खा बेटी, कुछ गुंडे सितारा और आपके सहेलियों को उठा कर ले गए हलो, अर्जुन सिंग्या है हलो, मैं बर्खा बोल रही हूँ, आप से मिलना चाहती हूँ तो आप आजाई हैं फॉरण सितारा कितना आप हो गई है? आजुन दो वो, यार, लैला, राजीब और सल्मा जी को कुछ गुंडे जबरस्ती उठा के लिए जा रहे थे और साथ में अंकल गोबर्दंदास भी थे यार, मुझे कुछ गड़ बढ़ है कोबर्दंदास हाँ हाँ, बिजिस में तो होता ही है डैड मैं बाद में फूल करता हूँ लैला किदनाप हो गई है डैड किसने किया? आपने क्या बख्वास कर रहे हो? बख्वास नहीं कर रहे हो डैड कोबर्दंदास आप ही किशतरंच का एक मोरा है जो आपकी मर्जी के बिना एक अदम तक नहीं उठा सकता इसलिए उसने ये सब आपके शारे से क्या है ये जूट है सरासर जूट है एक क्याबरेट डांसर के इश्क में तुम इतना पागल हो गए हो कि तुम अपने बाप से बात करने का तरीका बूल गए हो अगर मुझे लेला नहीं मिली तो मैं जीने का तरीका भी भूल जाओंगा डैड ये यू ठेल में आप पताएए न मुझे अब क्या कमी है उसमें अब तो वो एक मिनिस्टर की बेटी है आपकी तरह खांदानी है अब तो राए बहादूर दिग विजे सिंग की बहू बन सकती है क्यों ये ठीक की तो कह रहा है मैं उसे इस घर की बहू बना लूँ जिसने मुझसे मेरा बेटा चीन लिया है मैं उसे इस घर की भव बनानू जिसकी माने मेरा बिसनिफ दर्बात कर दिया है हर्गिस नहीं तुम जीते जी ये खुआब कभी पूरा नहीं कर सकते हैं और मैं मरते मरते भी अपना ये खुआब पूरा करूँगा राय सहप करें, करें सितारा के साथ साथ सलमा और राज की जन भी खत्रे में हैं मेरी तो कुछ समझ में नहीं आरा क्या करूँ पुलीस को फोन करें नहीं, पुलीस को फोन करने से बात और बिगर जाएंगे I have an idea Commando Headquarters? Yes Oh You don't worry, it will be done Karim, go there Chattu, do you here? Yes Laga, acha laga Hey, Goward Ndaasar, तुम्हें पैसे किस लिए दिये? Hey, यह हमारी आपस की बात है चल भे, आपस की बात, पता आपे, चल ना Fucking faster, faster Come on, come on, come on Come on, come on Are you? वो गया है यह तो गया कहा है उस तरह उस तरह उस तरह उस तरह उस तरह उसके बाइक वह यहीं कहीं पर है हाँ चंदू तू ऐसा कर वर्काजी को बता मैं उसे यह नूनता हूँ की जा जल देकर कर दो बतो बतो प्राइव कि यह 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 टे किली थे बहता है, किडिग में चर्ड झरा ते उन्मा बढ़ की पहान। शतार गफ पाता नहीं, जिली का योगी आप, इस लोगी को परण में आजे ले चलों ठीक है सितार का एं? महलूम नहीं, कबसे जुण रहे है? बचाओ! अर्जॉर, भॉलोक शितार कुले जारे में उजूँ छोड़ तो मजे, छोड़ दो छोड़ दो चोड़ दो रहे हैं नहीं छोड़ दो झाल झाल अगर आगे बढ़ने की कोशिश की तो इस लवती का भेजा वा दूंगा झाल झाल जागर झाल जागर अगर झाल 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 और, प्लिफ ने, तिल्स पोगा! सितारा हमा यह रही आप क्या मानद आप लोगों से इस हालाद में मुलाकत होगी सोचा नहीं है यह जदगी मिलना बिछर्णा सब क्या है इस के सामने जमाने वाले हारते आएं नेरी हार में कौंसी बड़ी बात आओ बेटी बेटी तो हमारी दिल आशना है, जीगर आशना है तुमसे तो हमारी, हाँ तुमसे तो हमारी नजर आशना है, दिल आशना है तेरे गम के सद ते जाँ, मैं हूँ तेरे साथ में के दे दे तु इन हाथों को सनम मेरे हाथ में तुझे तिक्र क्यों है जानम, आरे मैं हूँ तेरा हमदम के अब तो ये गम तेरा मेरा गम है जाने है दिल आशना है, जीगर आशना है तुमसे तो हमारी नजर आशना है दिल आशना है, जीदर आशना है, तुमके तो हमारी नजर आशना है दिल आशना है दिल आशना है दिल आशना है